तो मेरे भाईयों स्वागत है आप से मेरे एक नए वीडियो में भाईयों हमारे चेहरे के ऊपर घनी घनी दारी मुझ होना दोस्तों काफी जरूरी है जिससे दोस्तों होता यह है कि हमारे चेहरे का जो स्मार्टेस होता है दोस्तों उसमें चार चान लग जाता है और हम लोग काफी ज्यादा smart दिखना सुरू हो जाते हैं और दोस्तों इसलिए अभी के समय में बहुत सारे लोग अपने गालों के ऊपर दोस्तु मार्केट से महिंगे महिंगे प्रोडर्क्ट यूज करते हैं लेकिं दोस्तों फिर भी हमारे गालों के ऊपर दारी नहीं आपाता है जिस टूस्तु अगर आप लोग वी अपने गालोगे उपर धाही लाना जाहता है लोग lawyers कर नाकना का गया होगा ऐस्ज忟 उपने मार्केट y7 करना है दूस्तो लोग जीड र्फिया करना है ओर बोलुगे यहीं स्यिकता कुछ करते हैं तो दोस्तों हमें दारी होगाने के लिए करना क्या होता है दोस्तों अपने ही कीचन से दोस्तों सो ग्राम के आसपास दोस्तों आपको प्याज ले लेना है और दोस्तों उस प्याज को दोस्तों आपको बारेक टुक्रों में दोस्तों कटिंग करके दोस्तों आपको एक लेप तयार कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको 100 ग्राम के आसपास ही जैसे कि दोस्तों आपने 100 ग्राम के आसपास प्याज लिया बिल्कुल उसी परकार से दोस्तों आपको 100 ग्राम के आसपास एलो बेरा का पत्ता ले लेना है और दोस्तों उसी प्याज में दोस ब्सकिर को एẽ स्गॉष् meatballs इसका ब्लीक्रीक्यक्राया कि और दूसंतन सब्सक्राइड पमोपने आपके डॉडम कोई-पातबाइड-च। ब्लॉज और इसकैने के लाएग सुखे में यह यह वह हुआ घर जूदária दोस्तो नारियल तेल प्याज एलो वेरा ये तीनों ही चीज दोस्तो खुड को मिलाकर दोस्तों अब الرजम है बलकि दोस्तों सूपर बन के जुका है और दोस्तों इस बन और पार दोस्तों शुरम मगलाना है और दोस्तो लगबग 5 मिनट के आसपास दोस्तो लगाना है और 5 मिनट दोस्तो जम के मसाज करना है और दोस्तो उसके बाद आपको अपने गालों को धोलेना है अगर दोस्तो अगर आप लोग अपने गालों के उपर रात में लगाते हो तब तो और बरिया अगर दोस्तो आप लोग दिन में लगाते हो तो दोस्तों पुछ मिनट मसाज़ करने के वाद आप दो भी सकते हो और दोस्तों यह चीजी आप लोग कुछी दिन ट्राइक करोगे तो आप लोग बोलोगे भाई मैं क्या जर्म का दिखा तरीका बता दिया कि हमारे गालों के उपर बर बर के दाहि करें ताकि दोस्तों आपको ऐसा हमारा नया नया वीडियो मिलता रहे तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ बब बाई